दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से TECHNICAL SHOP YouTube channel में। तो दोस्तों, आज TECHNICAL SHOP channel आपके लिए खास वीडियो बनाया है ताकि जो मेरे दर्शक हैं, यूजर हैं, वो देख सके और समझ सकें। ये मेरे पास उषा कंपनी का induction आईसी छत्तीस सोलह बनने के लिए आया है। ये वारंटी में है, तो मेरे काउंटर से बिक्री हुआ था, तो कंप्लेन के माध्यम से मेरे पास बनने के लिए आया है। तो इसमें अब देखना है कि क्या फॉल्ट है। तो सबसे पहले नीचे से चार स्क्रू खोल के इसको निकाल दें। उसके बाद ऊपर से पैनल जो है कीबोर्ड वाला, इसको जिस तरह आप इस वीडियो में देख रहे हैं इसको आप बाहर कर दें। उसके बाद ये इसका जो कॉइल है तीन स्क्रू से लगा हुआ है, इसको भी खोल के बाहर कर दें। उसके बाद अंदर देखें कि एक सेंसर का वायर होगा, सेंसर का वायर को भी खोल के निकाल दें बाहर। और कॉइल का दो प्लेट से जुड़ा रहता है वायर, उसको भी आप बाहर कर दें। देख सकते हैं ये कॉइल आपका बिल्कुल काला हो चुका है, यानी कि बहुत ही खतरनाक पोजीशन पर ये ख़राब हुआ है। तो इसका क्या हो सकता है देखा जाए। उसको देखने के लिए बॉडी से प्लेट को बाहर किया जाए, मदरबोर्ड को, और देखा जाए। जैसे कि आप देख सकते हैं इस प्लेट में बहुत ही खतरनाक तरीके से जल गया है। अब किस कारण से ये हुआ है इसके विषय में कंपनी अपना समीक्षा करेगा, लेकिन ये बहुत ही ख़राब स्थिति में ये प्लेट है। तो अब इस प्लेट को हटाकर दूसरा प्लेट नया लगाया जाएगा। जैसे हमको ये प्लेट सर्विस सेंटर के माध्यम से मिला हुआ है, अब इसके बदले ये नया वाला प्लेट लगाया जाएगा।
ये आपका इसमें देख सकते हैं प्लेट में ये आपका कॉइल का दो वायर जो लगता है ये हो गया। ये कॉइल जो है इस पेंच पर कसा जाएगा। उसके बाद ये आपका सेंसर का हो गया, ये कॉइल के नीचे आपका एक सेंसर होता है वो लगेगा। ये सेंसर है, आप इस खूंटी में लॉक में लगाया जाएगा। फिर इसके बाद एक खूंटी और मिलेगा आपको लॉक, जो ये पंखे का होता है, ये पंखा का इसमें लॉक लगेगा, वायर लगेगा। इसके बाद फिर अगला आता है आपका ये केबल का जो प्लग है उसमें लगेगा। उसके बाद फिर ये कीपैड जो अपर पैनल है इसमें कीपैड लगा रहता है, इसका ये लॉक हो गया। तो आप पूरा समझ गए होंगे कि कौन कौन सा पार्ट्स है, किस किस जगह पर लगेगा। आइए तो चलते हैं फिर इसको पूरी तरह से फिटिंग किया जाए। तो दोस्तों मेरा मकसद एक ही है वीडियो बनाने का कि आपके पास, मेरे दर्शकों के पास वीडियो अच्छी तरह से पहुंचे, ताकि वो देख सकें, समझ सकें और उसमें कुछ सुधार भी कर सकें। तो नीचे का पैनल कंप्लीट हो चुका है। ये आपका अपर पैनल का कीपैड वाला लॉक है, इसमें लग गया। कंपनियां अक्सर induction जो होता है, आप कई कंपनियां हैं मार्केट में, वो एक साल की वारंटी देती है। तो ये कस्टमर मेरे पास, मेरे काउंटर से लगभग इसको चार पाँच महीना यूज किया, तो इसका ये अंदर का जो पैनल है, मदरबोर्ड, ये शायद किसी तरह ओवर बिजली से भी जल सकता है, हाई बिजली से भी जल सकता है, कई कारण हो सकता है।
तो इसके लिए तो कंपनी अपना समीक्षा करेगा कि किस वजह से ये प्लेट ख़राब हुआ है। हमको तो नया मिल गया है, हम इसको फिट करके फिर कस्टमर को वापस कर देंगे। ये आपका पैड जो मदरबोर्ड है ये बॉडी में अच्छी तरह से टाइट कर लिया गया है। ये आपका पंखा हो गया, पंखा, ये आपका कीपैड का। तो दोस्तों ये पूरा वायरिंग आप देख सकते हैं किस तरह है, ताकि आपको आगे चल के सहायता मिले। तो इसका पूरा फिटिंग हो गया है। अब जो इसका कॉइल है, हीटिंग कॉइल, इसको फिट कर लिया जाए। उसके बाद फिर चेक होगा कि ये प्लेट जो नया हमको मिला हुआ है ये सही है कि नहीं। हाँ, अभी तो लग रहा है पावर देने के बाद ये सही है। तो आइए चलते हैं आगे, देखा जाए। इसका ऊपर का जो पैनल है शीशे वाला, इसको भी सेट कर लिया जाएगा, तो उसके बाद चेक होगा। तो सबसे पहले नीचे का जो भाग है कॉइल का, इसको सेट कर लिया जाए। उसके बाद ऊपर का शीशे वाला पैनल सेट किया जाएगा। ढक्कन, अपर ढक्कन जो है शीशे वाला, इसको अच्छे से लगा के नीचे से चार स्क्रू जो है इसको अच्छी तरह से टाइट कर लें। कस लेने के बाद आप इसको सीधा कर लें। उसके बाद इस पे चेक करने के लिए देखा जाए। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा लाइक ज़रूर करें।
और दोस्तों के साथ शेयर भी करें। और एक चीज़ और, शेयर के साथ साथ सब्सक्राइब करना न भूलें, ताकि हमें भी पता लगे कि ये वीडियो हमने जो आपके लिए बनाया है कैसा है। तो दोस्तों फिर मिलते हैं अगले वीडियो पर, अगले टॉपिक पर। तब तक के लिए आप हमें इजाज़त दें।